एवरीवन गुड मॉर्निंग तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ इवनिंग के टाइम हो रही थी और मौसम बहुत ठंडी थी तो मैंने सोचा कि मैं किस चीज़ की पकौड़ी खाऊं और पकौड़ी खाने का मन था तो मैंने देखी घर में चना का साग है और बहुत ही अच्छी साग है। ये मार्केट में बहुत कम मिलेगी क्योंकि गाँव से आया हुआ था तो इसे बारीक इस तरह से कट कर लेना है और इसे कट करके यहाँ पे थोड़ी सी इसमें चना का, ये चना का साग में कट करके इसे डालना है एक कटोरी ये चावल की आटा और एक कटोरी गेहूँ का आटा, क्योंकि मेरे पास बेसन नहीं थी और मुझे पकौड़ी खाने का मन थी तो मैंने सोचा कि क्या खुरफात दिमाग में लाऊं तो मैंने आटा ही डाल दी और बहुत ही अच्छी बन के रेडी हो गई थी पकौड़ी। तो यहाँ पे मसाला डाल रही हूँ, ये हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर जो भी मैं डालती हूँ घर, और स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, थोड़ी सी पाव भाजी मसाला डाल दूँगी और अपने अनुसार नमक डालिए। और यहाँ पे देख सकते हैं एक बारीक कट करके मैं प्याज डाली हूँ और चार पाँच मैं मिर्ची कट करके हरी वाली डाल दी हूँ और इसे एक डो रेडी करूँगी जैसे पकौड़ी का रेडी होता है। तो गाइज इसे मिक्स इस तरह से कर लेना है और ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी वाला ये पकौड़ी है, तो इसे ज़रूर बनाकर खाएं क्योंकि चना का साग या फिर किसी चीज़ का साग खाने से आँख की रोशनी बढ़ती है। तो मैं साग खाना बहुत पसंद करती हूँ। तो एक डो रेडी हो गई है और यहाँ पे कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है, तो इस तरह से मैं इसे पकौड़ी बना रही हूँ। गाइज जब मौसम ठंडी होती है और बारिश होती है तो चाय के साथ ही पकौड़ी ज़रूरी खाने का मन करता है, तो मैंने सोचा कि मैं इसी चीज़ का पकौड़ी बना देती हूँ। अभी मेरे पास कुछ अवेलेबल नहीं थी तो मैंने सोचा कि मैं बना के देखती हूँ, बहुत टेस्टी बनी गाइज। तो आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस तरह से। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही नए नए वीडियो के लिए मेरा सब्सक्राइब बटन ज़रूर ज़रूर दबाएं, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगी आप लोग के पास सबसे पहले पहुंचेगी और देखने में आप लोग को रेसिपी आसान होगी। और गाइज यहाँ पे देख सकते हैं इसे अलट उलट पलट के इसे फ्राई कर लेनी है। और यहाँ पे आप लोग देखिए यहाँ पे मैं फ्राई कर रही हूँ, तो इसी तरह से फ्राई करके और इसे किसी चीज़ के साथ आप लोग सर्व कर सकते हैं, चाहे तो ग्रीन चटनी हो और चाहे तो टोमेटो केचप हो, किसी चीज़ के या फिर चिली सॉस के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। और नहीं तो बच्चे लोग ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि बहुत टेस्टी लगती है। मैं तो बनाई, मेरे बच्चे बहुत खाए, पकौड़ी नहीं खाते थे पर बहुत खाए और मुझे भी बहुत टेस्टी लगी। तो ये बेसन में तो आप लोग बनाते हैं गाइज, पर इस तरह से चावल के आटा और गेहूं के आटा में एक बार बनाकर के मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि कैसे बनी है और आप लोग कैसे बनाते हो ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो इसी तरह मैं मिलती रहूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तो नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलती हूँ। और ऐसे ऐसे रेसिपी देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें।